गुड इवनिंग दोस्तों, मैं राकेश आप लोगों को आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। यह video Bihar SSC inter level typing test से रिलेटेड है। वैसे अभ्यर्थी जो बिहार एसएससी के इंटर लेवल एग्ज़ाम के टाइपिंग टेस्ट को देने जा रहे हैं, उनके लिए यह बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो बनने वाला है। तो कृपया वीडियो में अंत तक बने रहिए, क्योंकि इसमें हम वो सारी बातें आपको बताने जा रहे हैं जो आप टाइपिंग टेस्ट में जाने से पहले ध्यान रखेंगे और टाइपिंग टेस्ट देते टाइम भी ध्यान रखेंगे। सारी बातें जो ये बातें आपको ज़रूर सफलता के राह में जाने में सुविधा प्रदान करेगी या हेल्प करेगी, इस बात का गारंटी मैं आपको देता हूँ। तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखना है और इन सब बातों का ज़रूर ध्यान रखना है जो आपको टाइपिंग टेस्ट में जो भी अभ्यर्थी जा रहे हैं टाइपिंग टेस्ट को देने के लिए, उनके लिए यह बहुत ही इम्पोर्टेंट है। सबसे पहला पॉइंट जो आपको ध्यान देना है कि सारे ज़रूरी सामान अपने पास रख लें, यानी जिनका एग्ज़ाम कल है वो आज शाम में ये सारी चीज़ें अपने पास रख लेंगे, जिनका परसों है वो कल शाम तक इस चीज़ को कंप्लीट कर लेंगे, और जिनका मतलब एक दिन पहले आप ये सारे सामान अपने पास सुरक्षित रख लें। जिसमें आपका पहला चीज़ है कि मुख्य परीक्षा का एडमिट कार्ड, जो आपने मेंस एग्ज़ाम दिया था बिहार एसएससी का, उसका मेन एग्ज़ाम का एडमिट कार्ड। दूसरा टाइपिंग टेस्ट का एडमिट कार्ड जो कल जारी हुआ है उसका प्रिंट आउट आपको निकाल के रख लेना है। उसके बाद एक आईडी प्रूफ ओरिजिनल के फॉर्म में, चाहे वो आपका आधार कार्ड हो, चाहे पासपोर्ट हो, चाहे आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो, चाहे आपका वोटर आईडी कार्ड हो, इसमें से कोई भी एक आईडी प्रूफ अपने पास आप ओरिजिनल रख लेंगे। एक पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो जो आप देखे होंगे कि टाइपिंग टेस्ट के जो एडमिट कार्ड हैं उस पर एक फ़ोटो आपका पहले जो आपने फॉर्म सबमिट करते टाइम दिया था वो फ़ोटो है, उसके जगह में एक खाली स्थान है, उस जगह पर आपको आपका अपना पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो चिपकाना है और उस पर क्रॉस साइन भी करना है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि ज़रूर पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो आप ज़रूर रख लें। उसके बाद पेन और एक पेंसिल, क्योंकि वहाँ पर हो सकता है कि आपको डिक्लेरेशन पे साइन करना पड़े और कई जगह आपको साइन या लिखने का काम भी वहाँ पे करना पड़ सकता है, तो इसलिए पेन और पेंसिल भी अपने पास में ज़रूर रख लीजिएगा। इसके बाद जैसा कि कोरोना टाइम पीरियड अभी चल रहा है, इसलिए कोरोना के प्रोटोकॉल को भी पालन करते हुए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना है। साथ में अपने पास मास्क ज़रूर रखिए, सैनिटाइज़र और ग्लव्स, यानी मास्क पूरे एग्ज़ाम टाइम अपने आप, आपको लगा के रखनी है और साथ में ग्लव्स और सैनिटाइज़र भी ज़रूर रख लीजिएगा और साथ में ड्रिंकिंग वाटर भी ले जा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद जो दूसरा बात है जो आपको ज़रूरी ध्यान रखना है कि रिपोर्टिंग समय से डेढ़ घंटे पहले केंद्र पर पहुंचना है। ऐसा क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि अगर आप डेढ़ घंटा पहले सेंटर पर पहुंचेंगे पहुंचोगे तो आपका जो मेंटल प्रेशर होता है सेंटर पर पहुंचने का वो कम होगा। दूसरा बात, सेंटर के माहौल को देख करके आप अपने आप को उस माहौल में ढाल लोगे तो आप एक तरह से एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर्ड हो जाओगे, उसमें कोई टेंशन नहीं होगी, फ्री माइंड से आप अपना एग्ज़ाम दे सकोगे। दूसरा बात, अगर आपको लेट होती है तो आपको ध्यान रखना है कि आपका गेट आधा घंटा पहले बंद हो जाएगा, उसके बाद आपको एंट्री नहीं मिलने वाली है। तो इसलिए टाइम पे आप समझ लीजिए कि टाइम से पहले आपको अपने घर से निकल जाना है सेंटर के लिए। और क्योंकि आप जानते हो कि पाटलिपुत्रा क्षेत्र में पाँच सेंटर है टीसीएस का, तो इसलिए आपको एड्रेस को भी ध्यान में रखना है कि हमको कौन से पर्टिकुलर सेंटर पे जाना है। आप जब भी सेंटर पे पहुंचेंगे तो वहाँ पर जो चिपकाया हुआ लिस्ट होता है उससे आप अपना रोल नंबर को ज़रूर मैच कर लेंगे, ताकि आप ये सुनिश्चित हो जाए कि आपका यही सेंटर है। इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा कि आपको सेंटर पे डेढ़ घंटा पहले पहुंचना है। उसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट बात, जब आप परीक्षा दे रहे हैं तो उस टाइम आपको धैर्य नहीं खोना है। यानी कहने का मतलब है कि ये अपने टाइप अपना टाइपिंग टेस्ट का प्रेशर अपने माइंड पर नहीं होने दीजिएगा। और इसके लिए आपको ध्यान रखिएगा कि जब आपको डेमो टेस्ट दिया जाएगा तो डेमो टेस्ट में जो भी दो मिनट ढाई मिनट का टाइम आपको दिया जाएगा, उस टाइम पीरियड में आप पूरा टाइपिंग कीजिएगा फ्रीली, उसका एरर हो कुछ भी हो कोई प्रॉब्लम नहीं। आपको क्या करना है कि सारे अपने कीबोर्ड के की को चेक कर लेना है कि आपका कीबोर्ड का जो की है वो सही है कि नहीं है, कोई फंस तो नहीं रहा है, कोई जाम तो नहीं है, या कह लीजिए कि कोई ज़्यादा ढीला तो नहीं है कि उंगली जाते ही आपका क्या हो रहा है कि प्रिंट हो जा रहा है वो। तो ये सब एरर में आपके काउंट हो जाएंगे। इसीलिए आपको अगर थोड़ा सा भी दिक्कत बुझाता है अपने कीबोर्ड से तो आप तुरंत क्या करोगे, अपना कीबोर्ड पे चेंज करवा लोगे। कोई इसमें आपको कह लीजिए कि कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या करना है कि अगर आपका कीबोर्ड ख़राब मिला, थोड़ा सा भी दिक्कत आपको महसूस हो रही है कीबोर्ड से, तो आप तुरंत अपना कीबोर्ड को चेंज करोगे। और दूसरी बात, अगर आपका कीबोर्ड ठीक है, आपका टेस्ट स्टार्ट हो गया मान लीजिए, तो आपको क्या करना है, शुरुआत के पाँच से छः लाइन, ये चीज़ को ज़रूर ध्यान रखिएगा, शुरुआत का पाँच से छः लाइन जो है आपका एक्यूरेसी काफ़ी अच्छा होना चाहिए, यानी कि हंड्रेड परसेंट आपका एक्यूरेसी मेंटेन होना चाहिए। इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा, चाहे स्पीड कुछ भी हो, चाहे आपका स्पीड चालीस ही क्यों ना हो, पैंतीस ही क्यों ना हो, आप क्या करोगे, शुरुआत के सेंटेंस को एक्यूरेसी के साथ लिखोगे, हंड्रेड परसेंट लिखोगे। उसके बाद क्योंकि इस टाइम पीरियड में जब आप पाँच से छः लाइन लिख लोगे तब आपको क्या होगा कि उस कीबोर्ड से आप पूरी तरफ से वाकिफ़ हो जाओगे, आपका उंगली पूरा तरफ से बैठ जाएगा उस पर, और फिर उसके बाद आप अपना स्पीड आराम से बढ़ा देना और, और अंत तक सारे मतलब कि आपको ये ध्यान रखना है कि उससे कम टाइम में, यानी 10 मिनट से कम टाइम में टाइप कर लें। उसके बाद जो भी गलतियाँ आपने करी है एक बार थ्रोली पूरा पैसेज को देख लेना है और उसमें अगर आपको फॉल्ट दिख रहा है तो आप तुरंत अपना एरर को ठीक कर लेंगे। ठीक है, ज़्यादा बैक स्पेस का प्रयोग नहीं करना है, वो आपके स्पीड को डाउन करता है। तो इसलिए लिखते टाइम ही आप अपना एक्यूरेसी बना के रखिए, थोड़ा स्पीड कम हो कोई दिक्कत नहीं है। आपका स्पीड 35 चाहिए, आपको 45 करने की ज़रूरत नहीं है, आप उसको 37 भी रख सकते हैं, 40 भी रख सकते हैं, लेकिन एक्यूरेसी को मेंटेन करके अगर आप चलिएगा तो आपका सिलेक्शन डेफिनेटली होगा, कोई आपको टाइपिंग टेस्ट से बाहर नहीं कर सकता, यानी कि आपका टाइपिंग टेस्ट डेफिनेटली क्लियर हो जाएगा। इस बात का ज़रूर ध्यान रखने रखिएगा। तो इन सब बातों का आपको ज़रूरी से ज़रूरी पता होना चाहिए था। तो चलिए इस वीडियो में इतना बात रखेंगे, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे अगले अपडेट के साथ। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।